माशाला बेहन ने कहा कि वो पीज टीवी देखती है और पीज टीवी देखने के बाद उसके पैगाम से प्रसन होके वो इसलाम कबूल करना चाहती है मैं मैं पूछना चाहता हूँ कि आपको इसलाम कबूल करने के लिए कोई भी दबस दस्ति कर रहा है ने आप अपने दिल से करना चाहती कोई भी आपके उपर प्रेश्र दाल रहा है कोई भी पैसा दे रहा है आपको माशाला आप दिल से करना चाहती आप मानते के खुदा एक है भगवान एक है मानते आप आप मानते के मूर्ती पूजा गलत है आप मानते हैं कि मुहम्मद ﷺ आखी पेगंबर है आप अपने दिल से कबोल करना चाहती है कोई भी आपको जबरदस्ती नहीं लेकिया है और इसलाम में भी हराम है लेकिन अगर कोई दिल से चाहता है तो इस देश में कोई भी आपको रोक नहीं सकता है इस देश में अगर कोई दिल से अपने मजब को तब्दील करना चाहता है और वो मजब से प्रसंद है तो कोई भी उसे रोकने सकता है उसी तरीके से अगर कोई इसलाम में आना चाता है तो हम भी उसे रोखने सकते इंशालला महरी में कहूंगा आराब उसे दोराईए अश्यदू अश्यदू अल्लाः इलाहा इल्लाः वा अश्यदू अश्यदू अन्ना महम्मदन अब्दूह मैं शहादत देती हूँ के अल्लाः के इलावा कोई माबूद नहीं और महम्मद अल्यदू उसके पेगंबर और बंदे है माशाला मुसल्मान हो चुकिये और अहम्दूलिल्लाः मैं ल्ला सुमादा से दुआ करूँगा कि इन्शाललाः आपको इस जिन्दगी और आखरत में भी इन्शालला सबसे बेटरी जिन्दगी दे और इन्शालला ये अच्छा है कि अमन का पेगाम जो पीस टीवी से फैल रहा है लोग अमन के करीब आ रहे है आउट है इसलाम के बारे में तो आप लोग उसे दूर करना चाहिए और कभी भी कोई गेर मुस्लिम अगर इसलाम मजब में आता है तो आपका फर्द होता है कि आप अपने घर के दर्वादे खुले रखिए और ओपन आम से इन्शालला ये लोगों को बेलकम कीजिए माशालला में शुक्र गुजारा हूँ आपका बें और में उम्मी रखता हूँ कि आप ये पेगाम को आगे पोचाएंगे और मेरा एक अच्छा नम रख दे मुस्लिम नाम बेंड का कहना है कि एक अच्छा मुस्लिम नाम बेंड में जो इस वक्त सोच सकता हूँ आप अपने आपको आईशा कह सकती है आईशा आईशा मुम्म्म्स अल्ला सुलम के अहलिया का नाम था बेगम का नाम था